Hare Krishna. भगवद गीता अध्ययन माला कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भगवद गीता केवल किसी एक धर्म समुदाय के लिए नहीं, अपितु समस्त मानव जाति को लाभान्वित करने वाला शास्त्र है। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण द्वारा उनके शिष्य एवं प्रिय मित्र अर्जुन को दिए गए इस ज्ञान से उनके सभी संशय दूर हुए, उसी प्रकार हम भी भगवद गीता का अध्ययन करके एवं उसकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतार कर अपना जीवन सफल बना सकते हैं। आइए श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के साथ अध्ययन करें भगवद गीता का। हमारे प्रवक्ता श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी ने पुणे विश्वविद्यालय के सिंघड़ कॉलेज से सन दो हज़ार पाँच में कंप्यूटर इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की एवं जानी मानी सॉफ्टवेयर कंपनीज जैसे ओरेकल व टाइटन टेक्नोलॉजीज़ में भी वे कार्य कर चुके हैं। वर्तमान में प्रभु जी भारतवर्ष के अनेक बड़े राज्यों में भगवद गीता का प्रचार कर रहे हैं एवं युवाओं हेतु सेमिनार भी लेते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं भगवद गीता अध्ययन माला श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आप सबका स्वागत है आज के भगवद गीता अध्ययन माला श्रृंखला में। आज हम अध्ययन करेंगे अध्याय दो श्लोक क्रमांक उनतीस। आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम आश्चर्यवत् वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवत् चैनम् अन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित्। कोई आत्मा को आश्चर्य से देखता है, कोई उसे आश्चर्य की तरह बताता है तथा कोई इसे आश्चर्य की तरह सुनता है, किंतु कोई कोई इसके विषय में सुनकर भी कुछ नहीं समझ पाते।
तो जैसे कि हमने अभी तक के श्लोकों में आत्मा के बारे में सुना था, लेकिन इस आत्मा के बारे में जो लोग सुनते हैं वो भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। भगवान यहाँ समझा रहे हैं कि अर्जुन, तुम हम मैंने जो अभी तक इतना ज्ञान आपको दिया आत्मा के बारे में, लेकिन ये समझने के बाद भी, ये समझाने के बाद भी कई लोग अपने ही संकल्पनाएं रखते हैं और उसमें भी आश्चर्य, उनको आश्चर्य होता है कैसे हो सकता है। जैसे एक छोटा सा, जैसा आत्मा का जो बताया है आकार बहुत छोटा है, ये छोटा सा अणु इतने बड़े शरीर को, जैसा हाथी का शरीर आप देखेंगे इतना बड़ा होता है, लेकिन <clears throat> वो पूरे शरीर को कंट्रोल करता है, नियंत्रण करता है पूरे शरीर के ऊपर। वो जहाँ चाहे वो सोंड से दूसरे शरीर को उठा के पटक सकता है, जब चाहे तो अपने आप को जाके कहीं सो जाएगा, जब चाहे तब उठ जाएगा, जब चाहे तब भाग सकता है। तो एक निर्जीव वस्तु को हिलाने की ताकत ये आत्मा रखता है। तो कई लोग आश्चर्यवत, तो क्या यहाँ का है, आश्चर्य से देखते हैं कि ये देख के भी आश्चर्य लगता है कि कैसे कोई जड़ वस्तु हिल रहा है। जैसे यहाँ आ, हमने सुना है कि कैसे संजीवनी, इतना बड़ा संजीवनी जो है, जो पहाड़ है, पूरा हनुमान जी उठा के ले गए, हनुमान जी फ्लाई करते थे। अब ये मतलब किसी भी तार्किक बुद्धि को ये समझना बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि कैसे उड़ सकते हैं। चलिए, हमें चलने का अनुभव है, तो कुछ कहते हैं कि कुछ लोग भी ये देख के ही वो आश्चर्यचकित हो जाते हैं। दूसरे हैं जो आश्चर्य, उन्हें आश्चर्य की तरह बताते हैं, मतलब वो कैसे आत्मा एक ही जगह रहते हुए भी अनेक जगहों का चिंतन करते हुए अनेक जनों जगहों का जो मैनिपुलेशन, मतलब आ, कहीं से कुछ उठा लिया, कहीं रख दिया। जैसे कोई यही सोच रहा है, कभी कभी आप देखिएगा भाई बहनों में एक व्यक्ति यहीं एक ही जगह रहता है, चुप चुप रुस्तम कहते हो, चुप रहता है, लेकिन वो ऐसा कुछ बोल देता है कि यहाँ से वो वहाँ हो जाता है, उसका वहाँ हो जाता है, लड़ाई हो जाता है, कि भाई भाई में लड़ाई हो जाता है, तो पता नहीं चलता किसने किया। वैसे आत्मा ऐसा है कि है एक जगह, इच्छा करता है, लेकिन वो इच्छा से कहाँ क्या हो जाएगा ये कोई नहीं बता सकता। तो आत्मा की ये जो इच्छा शक्ति है ये उसकी सबसे प्रबल शक्ति है। तो इसलिए आत्मा के बारे में कुछ लोग आश्चर्यवत बताते हैं कि ऐसा हमने कभी नहीं सोचा था। कुछ लोग कहते हैं कि आश्चर्य की तरह सुनते हैं, मतलब कैसा आश्चर्य की बात सुनाता सुनता है, मतलब कि जब सुनते भी हैं ऐसे कई लोग कथा में आप जाइएगा कभी कभी भारतवर्ष में तो अनेक गुरु और लोग हैं जो कथा करते हैं, लेकिन इसमें भी एक धारणा होती है कि कई लोग ये सोचते हैं कि आत्मा जो है ये परमात्मा के बराबर है, तो कथा करते वक्त तो उस भाव से ही करते रहते हैं कि परमात्मा परमात्मा। अपने आप को थोड़ी देर में पहले आत्मा से शुरू करते हैं, फिर धीरे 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 अपने आप को परमात्मा कहने लगते हैं। और सुनने वाले भारतवर्ष में एक स्वभाव है, हाँ हाँ जब सब बराबर है, सब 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 एक है। <laughs> हाँ सभी देवी देवता एक हैं, सब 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 एक है। यार सभी देवी देवता एक नहीं हो सकते, सबका अपना अपना रोल है। वैसे सभी सिद्धांत एक नहीं होते, द्वैत सिद्धांत अलग है, अद्वैत सिद्धांत अलग है, विशिष्ट द्वैत अलग है, अचिंत्य भेद भेद तत्व अलग है, इन सब का परिणाम अलग है। इन इन सब सिद्धांतों को हम लोग आगे जाके जब दूसरे अध्याय के हम लोग बावनवें श्लोक से आगे जाएंगे तब इन सिद्धांतों को भी समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन ये अलग अलग सिद्धांतों से समझते हुए भी अलग अलग जो दार्शनिक हैं वो उसी चीज़ को सुन रहे हैं, लेकिन अपने हिसाब से ले रहे हैं। जैसा आश्चर्यवत कहते हैं तो कुछ लोग कहेंगे हाँ देखिए ये जो आत्मा है वही परमात्मा है, कोई और नहीं है, तो आप भी परमात्मा भगवान है और हम भी परमात्मा भगवान है, ऐसे खुद कंक्लूड कर देते हैं। मतलब ए लॉजिक होता है ना, गणित में लॉजिक होता था, A tends to B, B tends to C, तो ये सीधा कहेगा because A B C के बाद डी आते तो ए टेंड्स टू डी। <laughs> तो ये इसको अपने मनमानी करके कुछ लोग बोल देते हैं। तो सुनने वाले भी कभी इसी चीज़ को ग्रहण कर लेते हैं, अनेक अनेक प्रकार की शिक्षाओं को ग्रहण करके आत्मा के बारे में अपना एक संकल्पना रखते हैं। परंतु एक चीज़ अच्छा है कि हर कोई आत्मा के बारे में ही कह रहा है। जैसे कई संप्रदायों में आप देखिएगा, संप्रदाय यानी मैं ऐसे ग्रंथों की बात कर रहा हूँ जो वेदों के बाहर हैं, हाँ, जैसे कुरान, बाइबल इत्यादि, इन्होंने इनमें भी आत्मा का जो दर्शन है वो दिया हुआ है, आत्मा रूह को, रूह के बारे में दिया है। तो उसमें तो वो ऐसी मान्यता है कि जब ऊपर वाले ने पहला आदमी बनाया तो मट्टी का पुतला बनाया और उसमें रूह फूंक दिया, तो फिर वो रूह एक्टिव हो गया और फिर एक रूह से दूसरे रूह आते रहे। ये एक ये एक समझ है लोगों का। एक समझ है, वो कहते हैं कि जो मनुष्य है, अगर कोई मनुष्य शरीर में है तो उससे मनुष्य ही पैदा होगा, ये तो है बराबर। लेकिन वो कह रहे हैं कि अगला जन्म भी अगर होगा उसका, अगर उसका अगला जन्म भी होगा तो वो मन, मनुष्य का ही होगा, वो प्राणी योनि में नहीं आएगा। या कोई प्राणी योनि में है तो अगले योनि में नहीं जाएगा। इसलिए वो अनेक तर्क देते रहते हैं। तो आश्चर्य लगता है कि ये कैसे हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। शास्त्रों में भगवान बताते हैं कि आपकी चेतना जितनी विकसित होती है तो उस हिसाब से आपको अलग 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 शरीर मिलते जाता है।
जैसे अगर कोई बहुत चेतना जिसका बहुत स्थूल है, बहुत ही काम वासना है, तो उसे पेड़ का शरीर मिलेगा। फिर धीरे धीरे उसके कर्म कट्टे कट्टे फिर वो आ, कीड़े मकोड़े के योनि में जाएगा, फिर धीरे धीरे चा, चा, चार चतुष्पद प्राणियों के रूप में जाएगा, फिर मनुष्य योनि में जाएगा, फिर वहाँ से कर्म से या तो स्वर्ग में जाएगा, नरक में जाएगा, फिर वापस प्राणी योनि में आएगा। तो ये एक श्रृंखला है। तो वेदों में इसका बहुत पुष्टि होता है। जैसे जड़ भरत के का आप जड़ भरत का इतिहास पढ़ेंगे तो वो हिरण हो गए थे, फिर वापस जो है रा एक एक व्यक्ति था, वो राजा था, जो हाथी थे, पहले राजा थे, फिर वो हाथी हो गए, फिर वापस मोक्ष प्राप्त कर लिया। तो कभी कभी हमको ये समझ में हमको हमें ये लगता है कि जो मनुष्य है उससे सिर्फ मनुष्य ही बनेगा वो आत्मा, वो आत्मा मनुष्य क्यों बनेगा, वो प्राणी जैसा व्यवहार करेगा तो प्राणी बनेगा। तो कई बार लोग ये भी आ सुन लेते हैं, और पिछले कुछ वर्गों में मैंने बताया, कई लोग कहते हैं कि आत्मा यहाँ है, कई लोग कहते हैं आत्मा यहाँ है। आत्मा यहाँ होता तो जब किसी को भूख लगता तो कहता है मुझे भूख लगा है, लेकिन वो कहता है मुझे भूख लगा है, आओ मुझे मारो। तो एक स्वाभाविक रीत्या समझ में आ जाता है कि आत्मा हृदय के आसपास कहीं है और शरीर के अंदर आत्मा है। कुछ लोग कहते हैं शरीर के अंदर आत्मा है, तो ये उन दृष्टि उस दृष्टिकोण से है जो ये सोचते हैं कि हम पूरा पूरा शरीर है, तो उसको बताने के लिए कि शरीर के अंदर कुछ और भी है, इसलिए ऐसा कहा जाता है। लेकिन जो सत्य दार्शनिक होते हैं और परम दार्शनिक होते हैं वो कहते हैं आत्मा ने शरीर को धारण किया है। मतलब ये सुनने की बात है कि कोई भी एंगल से सुनिएगा तो आश्चर्य ही लगेगा। तो आत्मा का ज्ञान जो है वो ऐसे आश्चर्य प्रदान करते रहता है। तो ये समझना, तब उसमें से एक बहुत ही कम लोग हैं जो ये जान पाते हैं कि आत्मा है कहाँ, आत्मा और परमात्मा का संबंध है क्या, आत्मा का भविष्य है क्या, आत्मा जाता कहाँ है, आता कहाँ से है, उसका प्रवास कहाँ पे है। वैसे इन सब का चर्चा तो हम पिछले अनेक श्लोकों में किए हैं, लेकिन आत्मा का प्रवास कोई नहीं जानता। एक संक्षिप्त में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे भगवद गीता के माध्यम से। ये आत्मा जो है ये भगवान का अविनाशी अंश है। भगवान गीता में कहते हैं ममैवांशो जीवलोके जीवभूतः सनातनः मनसष्ठानि इंद्रियाणि प्रकृतिस्थानि कर्षति। वो कहते हैं ये जो आत्मा है ये भगवान का अंश है, ये न जन्म लिया है, न जायते म्रियते वा कदाचिन नायम भूत्वा भविता वा न भूयः। ये हमने पिछले श्लोकों में भी देखा कि आत्मा का ना जन्म है और न मृत्यु है। तो ये आत्मा करता क्या है?
वैकुंठ में ही रहता है। वैकुंठ का वर्णन अनेक जगहों पे आता है, गरुड़ पुराण में, स्कंद पुराण में आता है, पद्म पुराण में आता है, भागवत पुराण में आता है। तो इन वैकुंठ लोक वहाँ है जहाँ कोई भी प्रकार का दुख नहीं है, यातना नहीं है। वहाँ हर चीज केवल आनंद ही देता है। और कौन सा आनंद? मानसिक आनंद नहीं, मन का आनंद तो इस संसार में है, वो आत्मा का आनंद है, उसको ब्रह्मानंद कहते हैं या भक्त्यानंद कहते हैं। तो उस आनंद की अनुभूति करता है। परंतु जो ही वो थोड़े क्षण के लिए भगवान से विमुख हो जाता है तो वो एक सपना देखता है, वो एक सपना देखने लगता है जिसमें वो इस भौतिक प्रकृति में प्रवेश कर जाता है। तो इस भौतिक प्रकृति में वो प्रवेश तो करता है, लेकिन पूरा पूरा पूर्ण नहीं करता, एक अंश मात्र से वो इस प्रकृति में प्रवेश कर लेता है। और ये प्रकृति जो है ये छाया शक्ति मानी गई है। छाया शक्ति मतलब जैसे कुछ लोग उंगलियों को ऐसा करके कुत्ता बना देते हैं, देखिए आप परछाई में देखिएगा ऐसा कुत्ता जैसा दिखेगा, कभी ऐसा मोर जैसा लगेगा। तो अपनी उंगलियों का इस्तेमाल करके हम लोग एक इफेक्ट डालते हैं। तो असली में वहाँ मोर नहीं है, लेकिन मोर की एक परछाई है, उस परछाई को देख के हमें मोर का याद आता है। तो वैसे क्योंकि हम भगवान के अंश हैं, तो जो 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 इच्छाएं भगवान की हैं वो वो इच्छाएं हम में हैं, लेकिन हम उसको परछाई में पूरा करने का कोशिश करते हैं। तो होता क्या है कि छाया शक्ति के प्रभाव में ये आत्मा काम चालू कर देता है। अब ये जो ही ये छाया शक्ति का इस्तेमाल करेगा तो प्रकृति भी जो है, हमने पिछले सत्र में भी देखा, अहंकार से सारा जो निर्माण है वो चालू होता है। तो अहंकार मतलब वो अपने आप को इस परछाई से अपने आप को मान लेता है। जैसे उसको सुंदर स्त्री का शरीर मिला हुआ है आत्मा को, तो उस परछाई को देख के वो एकदम लगे कि हाँ मैं सुंदर हूँ। या कोई अमीर घर में जन्म ले लेता है तो उसे लगता है मैं धनी हूँ। तो अब ये सारे जो उसको परछाई है जो उसको उस कालखंड में मिली हुई है, और उसमें भी एक कालखंड लगा हुआ है कि इतना ही समय रहेगा, उसके बाद नहीं रहेगा। इसलिए कोई धनी है तो कोई गरीब है तो ये अलग अलग। एक बार एक राजा, एक आदमी था, एक राजा ने आदमी को पूछा कि भगवान करते क्या है ऊपर में, बोर नहीं हो जाते हैं? <laughs> ऊपर में भगवान है वो बोर हो जाते होंगे। तो बोले इसका जवाब दीजिए, भगवान करते क्या हैं, जो जवाब देगा उसको मैं इनाम दूंगा। तो अनेक लोगों ने ट्राई किया, लेकिन कुछ समझ नहीं रहा था कि कैसे बोलेंगे भगवान ने क्या किया। तो वहाँ एक साधारण साधु गुजर रहा था, तो राजा को बोला कि हम जवाब तो देंगे लेकिन आपको आसन से नीचे उतरना होगा, क्योंकि हम गुरु हैं, आप शिष्य हो जाओ, क्योंकि आपने मुझे पूछा है तो मैं जवाब देना चाहता हूँ तो आपको नीचे उतर के सुनना होगा। तो बोले ठीक है। तो वो जो गुरु जी थे वो साधु बैठ गए राजा के आसन पे, ये बैठ गया नीचे। तो बोले यही भगवान करते हैं। तो बोले क्या? बोले गरीब को अमीर करते हैं, अमीर को गरीब कर देते हैं, फिर गरीब को वापस अमीर कर देते हैं और वापस अमीर को गरीब कर देते हैं, बस यही ऊपर नीचे कर रहे हैं सबके साथ। <laughs> <laughs> तो यहाँ पे जीव जो है वो परछाई में खेल रहा है, कभी उसको अमीर का शरीर मिल रहा है, कभी गरीब का शरीर मिल रहा है। तो जब गरीब है तो अमीर के अमीर से लड़ रहा है, जब अमीर है तो गरीबों को से, से नौकरी करवा रहा है। अब जैसे आप अभी भारतवर्ष का उदाहरण ले लीजिए, जो एक समय में रूलिंग पार्टी था, जो राज करता था, वो राज करते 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 इतना मदान हो गया कि वो ध्यान में ही नहीं रहा कि उसको सेवा करना चाहिए, वो भोग में लग गया। और जो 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 जिन जो सेवा कर रहे थे उनको द्वेष होने लगा कि अरे ये लोग कर रहे हैं तो हम करेंगे तो और अच्छा करेंगे, तो उन्होंने इसकी सत्ता पलट कर दिया, वो वो राजा हो गए, ये गरीब हो गए। परंतु इनके जो मुद्दे थे, इनके सिलेंडर लेके अब ये बैठ रहे हैं, इन्होंने सिलेंडर लेके अनशन किया तो ये सिलेंडर दिखा के तो ऊपर बैठ गए, आज ऊपर से नीचे अब वही सिलेंडर लेके वो रो रहे हैं। तो सिलेंडर वही है, गरीबी वही है, अमीरी वही है, कुछ नहीं बदलता, कोई किसी के हिस्से का कुछ नहीं ले सकता, आपका जो हिस्सा है वही आपको मिलेगा। हाँ, जैसे कई बार हम देखते हैं कि बहुत लोग फाउंडेशन बना देते हैं, गरीबों को खिलाना है और हमको ये करना है। चलो ये बहुत अच्छा चीज़ है कि कम से कम आपके हृदय में अगर अच्छा हेतु आ रहा है, परंतु गरीबों को खिला के गरीबी नहीं हटेगी। पूरा पैसा आप खींच के कम कमा भी लीजिएगा तो बाकी बहुत गरीब हो जाएंगे। ये एक बैलेंस जैसा है, जैसा फुग्गा है, फुग्गे को ऐसे दबाइएगा तो ज़्यादा हवा यहाँ आ जाएगा तो यहाँ छोटा हो जाएगा, वहाँ से दबाइएगा तो यहाँ हवा हो जाएगा, तो हवा उतना ही है। तो वैसे ही ये छाया शक्ति के साथ जो दिखता है, उस छाया शक्ति का इस्तेमाल करते हुए जो जीव है वो सिर्फ वो सिर्फ एक साइलेंट ऑब्जर्वर है। और साइलेंट ऑब्जर्वर मतलब जो चुपचाप बस देख रहा है, जैसे बोलते हैं ना तमाशा देख रहा है, बदमाशी कर रहा है, तमाशा देख रहा है, वैसे केवल वो छाया के चीज़ों को बस अहंकारवश वो अपने आप को वो समझ लेता है, इसलिए उसको मिथ्या अहंकार भी कहा गया है। तो इस आत्मा को वो वो देख लेता है। अब होता क्या है कि वो जो छाया शक्ति भी है उसके पास, जो छाया का रूप है, वो उसके इच्छा से पहले बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पहले जीवन में कर्म नहीं है, कहीं भी कर्म का बात नहीं है, पहले इसमें केवल छाया शक्ति का प्रभाव है। अब प्रभाव में जो उसने किया तो उस छाया के कुछ नियम है, अब उस छाया के नियम के अंतर्गत वो कर्म में फंसने लगता है और बाद में वो कर्म को ही सत्य मानने लग जाता है, वो भूल जाता है ये छाया है। देखिए कर्म का रिएक्शन जो है, जो पाप और पुण्य का रिएक्शन है, वो ज्ञान आते ही हट जाता है, लेकिन ज्ञान नहीं होने के कारण आदमी फिर बाद में कहने लगता है कर्म ही पूजा है, तो वो कर्म में ही फंस जाता है। फिर कर्म करते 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 उसे पछतावा होता है, लेकिन ज्ञान नहीं होता पूरा, तो वो चले जाता है त्याग पे कि अब हम त्याग करेंगे, फिर कर्म करके पक गए। ऐसा होता है ना, कभी कभी बहुत पढ़ाई कर लेते तो बंद करके थोड़ा मूवी देख लेता है, या कोई बहुत मूवी देख लेता है ना पढ़ाई करना है। <laughs> तो उसका मन यहाँ से वहाँ भागता है। वैसे भोग त्याग भोग त्याग करते रहते हैं। तो तब हम त्याग करेंगे, हम तपस्या करेंगे। तपस्या करने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा तपस्या तो कर लेते हैं, सिद्धि प्राप्त होती है, पर पर आप सिद्धि प्राप्त कर लोगे, आप नागा बन जाओगे तो समाज में नहीं घूम सकते। जहाँ सिद्धि का प्रदर्शन करना है उस समाज में आप नहीं घूम सकते। आप आओगे तो फिर यहाँ के बन जाओगे। तो समस्या है वो चीज़ आपको वहाँ मिलती है, फिर उन्हीं लोगों में रहो। उधर तो सबके पास सिद्धि प्राप्त है, और जिनके पास सिद्धि प्राप्त नहीं उनके पास आप जाओगे तो आपको स्वीकार नहीं किए जाओगे, आपकी अवस्था को देख के, हाँ, आपकी तपस्या को देख के। जैसे सौबारी मुनि नदी के अंदर चले गए थे, उनका शरीर जो खराब हो गया था, जब उनको श्राप मिला तो बाहर आए तो उनको नया शरीर लेना पड़ा शादी करने के लिए भी। तो ये कथा हम लोग कभी बाद में सुनेंगे। लेकिन ये जो छाया शक्ति है वो कर्म बाद में आता है, लेकिन वो कर्म को हम लोग इतना सीरियसली ले लेते हैं कि ज्ञान के बारे में नहीं सोचते। जो इस आश्चर्य की बात हो रही है, वो चीज़ के जो चीज़ को नहीं समझते कि मूल ये चालू कहाँ से हुआ। फिर इस त्याग और कर्म के चक्कर में हम इतने फेरे लगाते हैं लगाते हैं, हाँ, बहुनाम जन्मनामन्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते। इस ज्ञान इस इस ज्ञान को समझ के पीछे वो समझ जाते हैं कि इसके पीछे वासुदेव की छाया शक्ति का हाथ है। ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभा। ऐसा महात्मा बहुत ही दुर्लभ है जो ये समझ जाए कि ये बहुत बड़ा खेल और घन चक्कर है, यहाँ से निकल के वो यहाँ आ जाए। तो इस छाया शक्ति के प्रभाव से व्यक्ति अनेक अनेक इच्छाओं के बीच में प्रकट होते रहता है और अपनी इच्छा पूरी करने के लिए वो कोई भी सिद्धांत का इस्तेमाल कर सकता है। वो कल कुछ लोग ये कहने लग जाते हैं कि सीधा अब भगवान ने मेरे से बात किया है और मैं ही अब ऊपर वाले का अंतिम आदमी हूँ, अब मेरा बात आप सुनो। <laughs> भगवान ने ये संसार साइकिल में बनाया हुआ है, लीनियर नहीं है जो तुम आखिरी या पहले रहोगे। कोई भी आखिरी या पहला नहीं होता है, ये साइकिल है। जैसे हम लोग बहुत फास्ट पैडलिंग करेंगे तो भी वो चक्कू गोल ही घूमने वाला है, वो सीधा कहीं नहीं, सीधा केवल आप जाओगे। तो वैसे ये काल चक्र ऐसा कि गोल गोल घूमता है, सतयुग त्रेता द्वापर कली, सतयुग त्रेता द्वापर कली। तो इसमें कोई अंतिम गुरु या प्रथम गुरु नहीं होता, यहाँ सत्य और असत्य की बात होती है। तो या तो आप सत्य सत्य जानते हैं या आप सत्य पूरा नहीं जानते तो असत्य में आप फंसे हुए हैं। तो यहाँ पे इस छाया शक्ति का रूप देख के जब जीव उसमें फंस जाता है तब धीरे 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 उसके अनुभूतियाँ, उसकी साक्षात्कार उसको धीरे धीरे समझ में आ जाता है कि अरे ये तो खेल है, ये तो सिर्फ एक खेल है और मैं इसको इतना सीरियसली ले रहा था कि डिप्रेशन में चला गया था। <laughs> कुछ लोग अपने जीवन को इतना सीरियसली ले लेते हैं कि कई बार आत्महत्या कर लेते हैं, कई बार वो आ, आ, मतलब अपने आप को जख्म जख्मी कर देते हैं, कई बार वो अपने आप को ऐसे काम में लगा देते हैं जिससे मतलब चेंज चाहते हैं, we need change. इसलिए आज आप देखिए हर पाँच साल में हर कोई सरकार बदलने में लगा हुआ है। उनको कोई अच्छा आदमी भी नहीं चाहिए, बुरा आदमी भी नहीं चाहिए, बस बदलते रहो ताकि बीच में हम हमारा हाथ धो के हमारी इच्छाओं को पूरी करते रहें। तो <laughs> तो यहाँ पे इसके लिए इसको कहा आश्चर्यवत, कि कोई इसको आश्चर्यवत सुनता है। तो अब इसमें भी अनेक श्रोता हैं, कुछ सच्चे चीज़ को जानते हैं कि आत्मा क्या है। और अब देखिए भगवान कितने दयालु, यही वासुदेव जानते हैं कि वो आत्मा भटक जाएगा तो उसके हृदय में परमात्मा का रूप लेके आ जाते हैं। मतलब आत्मा परमात्मा साथ में होते हैं, आत्मा का पास जो अपने आप हृदय जो पहला पार्ट है वो हृदय वहाँ बन जाता है, फिर शरीर बन जाता है। और जैसा हमने कल भी देखा, पिछले सत्र में देखा कि कैसे खम मतलब ईथर से वायु बनता है, वायु से अग्नि, अग्नि से पानी और पानी से जल से फिर जो भूमि बनती है। तो वैसे ही शरीर का ढांचा बनता है। तो ये हमारी इच्छा से हमारी चेतना जब विस्तारित होती है तो मन बन जाता है, बुद्धि बन जाता है, और हमारी इच्छा से इसमें इसके एक आकार बन जाता है, मन का आकार। और उस मन के आकार से ही जो है शरीर का आकार बनता है। तो कई लोग हम अब इसमें साइंटिस्ट जो आते हैं, वैज्ञानिक, उनका एक दर्शन होता है, वो कहते हैं कि कोई बुद्धिमान है तो उसका ब्रेन हमको दे दो, हम लोग समझेंगे कि कैसे उसका बुद्धि काम कर रहा था। <laughs> तो उसको ये नहीं समझता है कि बुद्धि जो है सूक्ष्म है, ये जो ब्रेन जो पार्ट है वो फिजिकल है, वो केवल इसका मैनिफेस्टेशन है। जैसे कोई कह रहा है कि चलो मैं ये बहुत सुंदर है तो इसका शरीर दीजिए हमको, इसके सारे केमिकल्स पढ़ने हैं कि इसमें क्या क्या केमिकल्स हुए जिससे ये सुंदर हो गया। तो केमी सुंदरता उसके केमिकल्स में नहीं है, उसके मन में है। जैसे आप देखिएगा कई लोग ऐसे दिखने में बड़े क्रूर होते हैं, तो उनके आंखों में ऐसा गुस्सा रहता है, लाल लाल आँख होते हैं, तो उनको देख के ऐसा लगेगा कि डर जाएगा आदमी। तो लेकिन उसको वो क्रूर, उसका आंखें ऐसे इसलिए हैं क्योंकि उसके सोच वैसे है, उसके मन में इच्छाएं वैसी हैं, इसलिए वो वैसा है। लेकिन जो ही वो इच्छा अलग कर देगा, संतुष्टि की जीवन जीने लगेगा, तो अपने आप देखिए आँख लाल था वो ठंडा हो जाएगा, एकदम स्माइल आ जाएगा, धीरे धीरे उसके शरीर का आकार बदल जाएगा। तो ये शरीर जो है ये मन के ऊपर आधारित है। तो जब तक हमारी मन की एक धारणा है, मन की मन का एक ढांचा, एक सोच बना हुआ है, तब तक शरीर अलग अलग रूप लेते रहेगा। तो ये छाया शक्ति का प्रभाव है, और उस छाया शक्ति में अब मन भी जुड़ चुका है, क्योंकि हमारी चेतना, जैसे प्रभुपाद जी समझाते हैं कि जैसे बारिश का बूंद आता है ना पानी का, वो नीचे गिरता है टपक, बारिश मट्टी में गिरता है और नीचे का जो धूल है वो उसमें मिक्स हो जाता है। तो वैसे हमारी चेतना शुद्ध है, परंतु यहाँ आके भौतिक चेतना से मिश्रित हो गई है, तो अनेक अनेक इच्छाएं जागृत होती रहती हैं। जैसे आप ट्रेन से प्रवास करिए तो चिल्लाता है ये लीजिए, समोसे लीजिए, ये लीजिए, तो मन करता है खाओ। फिर थोड़ी देर में आप मॉल में जाइए तो हम मॉल में, किसी बड़े मॉल में आप चले गए तो बड़े बड़े you know T shirts, jeans और कपड़े और अलग अलग प्रकार के you know चीज़ें दिखाई देती, पर्स वगैरह, तो ऐसा लगता है कि ये भी चाहिए। तो अपने आप जो इच्छा शक्ति है वो वहाँ भागने लगता है। तो जो आपको दिखता है उसमें हम हमारी इच्छा डालते लगते हैं और हमको लगता है कि ये मिल गया तो अब मैं जीत गया, लेकिन एक्चुअली हमने केवल हमारी इच्छा की पूर्ति के लिए काम किया है। जो ही वो हटा देंगे तब समझ में आएगा कि ये इच्छा पूर्ति करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि जितना दिखेगा उतना हम लोग सिर्फ भोग का इच्छा कर रहे हैं। जब सेवा का इच्छा करने लगेंगे तो यही प्रकृति, यही छाया शक्ति आपको मदद करेगी भगवान की तरफ ले जाने के लिए, है ना। तो तब आप जब ऐसे विग्रह पूजा कर सकते हैं, भगवान का नाम ले सकते हैं जो पवित्र है और जो आपको वासुदेव का स्मरण कराएगा, और तब जो परमात्मा के रूप में भगवान है ये आपको मार्गदर्शन करेंगे। ददामि बुद्धि योगम तम ये न माम उपयांति ते, हमारा बैक ट्रैक जो जर्नी है वो चालू हो जाएगा। जैसा इसको जो हैकर्स होते हैं वो बैक ट्रैकिंग करते हैं, वो चेक करते हैं कौन सा I P से आया, कहाँ से आया, क्या कोड है, उसका एनक्रिप्शन क्या है, उसको डिक्रिप्ट करके कैसा डेटा चुरा लेना है। आजकल चोरों का वो अलग रूप हो गया है, एजुकेटेड चोर, एजुकेटेड बेरोजगार चोर। <laughs> तो इससे पता चलता है कि बैक ट्रैकिंग करना है, तो हमको भी हमारा अब रिवर्स इंजीनियरिंग करना है। इस संसार में जो चिपक गए हैं हमारी चेतना को लेके, धीरे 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 पीछे निकलना है। कैसे? तो इस हरे कृष्ण मंत्र का जब जाप करेंगे तो अपने आप जो हमारा हृदय में भगवान के प्रति स्वाभाविक प्रेम है वो जागृत हो जाएगा। तो इस मंत्र को अगर हम जप करते हैं, जैसे माला में आप कर सकते हैं, वो माला लेके एक सौ आठ मणि जिसमें होता है उसको आप लेके जप कर सकते हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसको एक सौ आठ बार करेंगे तो ऐसे एक माला होता है। अगर आपको समय है तो दो कर सकते हैं, चार कर सकते हैं, सोलह कर सकते हैं, हर कोई कर सकता है, किसी भी अवस्था में कर सकते हैं। तो ये जप करने से क्या होगा कि हमारा जो स्वाभाविक भगवान के प्रति प्रेम है वो जागृत हो जाएगा। तो ये जो छाया शक्ति का प्रभाव है, जो हमें दुख सुख आ रहा है, वो केवल छाया का खेल है, जिससे हम दूर होके असली वैकुंठ लोक का वास कर पाएंगे। तो आगे हम बने रहेंगे। जो अगला श्लोक है उसमें भगवान अंत में एक फाइनल कंक्लूजन देते हैं आत्मा के बारे में अर्जुन को, और फिर उन्हें युद्ध के लिए प्रेरित करते हैं। तो इसको हम लोग अगले प्रवचन में सुनेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। हरे कृष्णा।